नमस्कार दोस्तों, मैं सरोज पांडे। आज मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि लोग आपसे नहीं, आपकी हैसियत से बात करते हैं। बहुत गंभीर विषय मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि लोग जब आपसे बात करते हैं तो वही बात आपसे नहीं करते हैं जो आप हैं। लोग आपकी औकात देखकर आपसे बात करते हैं, आपकी हैसियत देखकर लोग आपसे बात करते हैं। ये बात मैंने शुरू इसलिए की कि आज से दो साल पहले मेरा एक दोस्त है, उसने अचानक ओशो को गाली देना शुरू कर दिया कि ओशो ने मोहम्मद साहब के बारे में तो ऐसा ऐसा कहा है, कि मुसलमानों के बारे में तो ऐसा ऐसा कहा है, और वो आदमी ओशो को गालियाँ देने लगा। मैं बहुत दुखी हुआ क्योंकि मेरा दोस्त है और मेरे सामने ओशो को इस तरह से गाली दे रहा है। दुखी होकर मैं वहाँ से वापस आ गया और मैंने अपने एक दूसरे दोस्त को बताया यार वो तो ओशो को गाली दे रहा था। तो मेरे दूसरे दोस्त ने कहा, वो ओशो का नहीं, वो आपका हैसियत देख करके गाली दे रहा था। यही बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि दुनिया के सारे लोग, शायद सौ में निन्यानवे लोग जो आपसे बात करते हैं वो आपकी हैसियत देखकर बात करते हैं। अगर आप, ये मेरे जीवन का बहुत बड़ा ट्रेजेडी रहा और अब तो कहूँगा सौभाग्य रहा। मेरे जितने भी दोस्त हैं, रिलेटिव्स हैं, अपने लोग हैं, उन लोगों ने मुझसे जब भी बात की तो मेरे हैसियत को देखते हुए बात की, मेरे औकात को नाप करके बात की। और ये दुखद है, केवल जो मेरे गुरु हैं, चाहे आप ओशो कहिए या बाबा बागेश्वर कहिए या राहुल ईश्वरानंद जी कहिए, मेरे गुरुओं ने कभी मेरा हैसियत देखकर मुझसे बात नहीं किया। उनको आदमी देखने आता है। मेरे एक दो दोस्त ऐसे अभी भी हैं जिन्होंने मुझे हैसियत देखकर हमसे बात नहीं किया, बस उनको हमसे प्रेम है। हम जैसे भी हैं, अच्छे हैं, बुरे हैं, काले हैं, गोरे हैं, गरीब हैं, अमीर हैं, इससे उनको कोई फर्क नहीं पड़ता है, बस उनको हमसे प्यार है तो है। इसी ट्रेजेडी का शिकार बहुत ज़्यादा हुआ है मेरा बेटा भी और मेरी बेटी भी। इन दोनों को भी इस बात का तजुर्बा है कि दुनिया में जितने लोगों ने आज तक मेरा बेटा से बात किया होगा, वो पकड़ लेता है कि वो आदमी हमको नहीं, हमारे हैसियत को देख के बात कर रहा है। या मेरी बेटी तो खैर इस मामले में एक्सपर्ट है, पीएचडी किए हुए है, आदमी को पहचानने का उसको भगवान ने उसको गजब की समझ दी है। लोग उससे जो बात करते हैं, व्यवहार करते हैं, वो समझ जाती है कि आदमी देखकर नहीं, आदमी के लोग कपड़ा, पहनावा, हैसियत, धन दौलत, संपत्ति देखकर बात करते हैं। ये बात मैं आपसे इसलिए कह रहा हूँ प्यारे दोस्तों, हैसियत बनाना होगा, औकात बनानी होगी आदमी के नज़र में अच्छा बनने के लिए, और जिसकी कोई कीमत नहीं है, दो पैसे की कीमत नहीं है कि आदमी हमको अच्छा कहे कि बुरा कहे। सबसे बड़ी बात यह है कि भगवान राम हमें क्या समझते हैं, हम राम की दृष्टि में क्या है, भगवान राम की नज़र में क्या है, बस यही सबसे बड़ी बात है। अगर आप निश्चल हैं, यानी कि बेईमान नहीं है, सरल है, तो आप भगवान राम के बहुत बहुत प्रिय हैं। और सबसे बड़ी संपत्ति दुनिया में कुछ है तो भगवान राम से प्यार पाना, वो मुझे खूब मिलता है। और मुझे नहीं, दुनिया में जितने भी सरल लोग हैं, हो सकता है गरीब हैं, हो सकता है अमीर हैं, सरल लोगों को ही ईश्वर का प्रेम का पता चलता है। ईश्वर तो प्रेम सभी को करते हैं, जरूर करते हैं। दुष्ट से दुष्ट व्यक्ति को भी ईश्वर प्रेम करते हैं और उसे पता चले या ना चले वो उसका मामला है। मैं कहना क्या चाहता हूँ, मैं कहना यही चाहता हूँ प्यारे प्यारे दोस्तों कि जितने भी लोग हम लोग को सुबह से रात तक मिलते हैं, और स्टार्ट ही करिए अपने घर परिवार की ही बात कीजिए। अगर आपके पास करोड़ों रुपए हों तो आपके बच्चे भी आपसे अलग ढंग से बात करेंगे। अब तक जिस ढंग से वो लोग बात कर रहे हैं उससे अलग ढंग से होगा, और इसका उल्टा भी होगा। अगर बच्चा ही करोड़पति हो जाए तो उसके माँ बाप भी उससे अलग ढंग से बात करेंगे। मैंने अपनी आंखों से देखा है, एक लड़का था, अब तो इस दुनिया में नहीं रहा, वो उस समय गरीब था, पैसा नहीं था उसके पास। तो जब वो खाना खाने बैठता था, ठीक उसी समय उसके पिताजी उसको सुनाना शुरू करते थे कि मुफ्त का बैठ के खा लेना है, दिन भर घूमते रहना है, खाना खाने के टाइम में घर आ जाना है और ठूस लेना है और फिर घूमने निकल जाना है, फिर रात को आना है और खाना खा लेना है। और वो खाना खाते खाते रोने लगता था, उसकी आंख से आंसू बहते थे, उसके आंख के आंसू उसे खाना में गिरते हुए मैंने देखा है। ये आदमी किससे बात कर रहा है? उस लड़का से बात कर रहा है जो नहीं कमाता है। वही लड़का अगर टाटा में नौकरी कर रहा होता तो उससे उसके माता पिता ऐसे बात नहीं करते। खैर, वो लड़का समझदार था, इस चोट को उसने बहुत पॉजिटिवली लिया और उसने बहुत पैसे कमाए। मरते समय उसके पास तीन चार गाड़ियाँ भी थी, फोर व्हीलर्स भी था उसके पास जब वो मरा। ये मेरे अपने आंखों देखी घटना की बात है। अगर आपका अपना हैसियत नहीं है तो आपके अपने माता पिता भी आपसे गलत ढंग से बात करते हैं। ये मेरा आंखों देखा तजुर्बा है, मेरा जिया हुआ तजुर्बा है। मैं देखता हूँ जब कोई लड़का नहीं कमाता है और घर की स्थिति थोड़ी कमज़ोर होती है, वो कहीं से भी घूम कर आए तो सबसे ज़्यादा चोट उसको क्या आता है खाना खाते वक्त। और कभी कभी अगर अपने बीवी को घुमाने लेकर चला जाए तो घर वाले की तो फिर गालियों के बौछार पड़ जाती है कि कमाना धमाना तो है नहीं, लेकर निकल पड़े मॉल में। प्यारे दोस्तों, ये वही आदमी उसके अपने माँ बाप उसे ताने मारते हैं सुबह से रात तक, अगर उसकी हैसियत नहीं है तो, अगर उसकी औकात नहीं है तो। गरीब आदमी को उसके अपने माता पिता बहुत ही बुरी तरह बिहेव करते हैं। और वही लड़का को अगर दो करोड़ की लॉटरी लग जाए और पाँच छः हाईवा खरीद ले, फिर देखिए वही माँ बाप उस बच्चे की आरती उतारेंगे।
यही मैं आज के वीडियो में कहना चाहता हूँ कि लोग आपसे नहीं, आपकी हैसियत देखकर बात करते हैं। तो मैंने पहला निशाना बनाया माँ बाप को कि मैंने अपनी आंखों से देखा है कि माँ बाप भी बच्चों को पैसे से तोल कर बात करते हैं। अगर कोई बच्चा अच्छा कमा रहा तो माँ बाप उसकी आरती उतारेंगे, कोई बच्चा गरीब है, कोई बेटा गरीब है उसका, तो भैया उसके लिए तानों के तीर छोड़ते रहेंगे। माता पिता के बाद मेरा अगला निशाना है पति पत्नी। ये भी कमाने वाला पति अगर घर में आ जाए तो बस पत्नी, मैंने अपनी आंखों से देखा है, जूते भी उतारती है पति के और मोजा भी उतारती है। मैंने देखा है सालों भर जब पति काम पे जाते हैं तो पत्नी ही मोजा पहनाती है, जिसे जुराब कहते हैं आप लोग, और जूते पहनाती है। और जब पति काम से लौटता है तो बस वो सोफा पर बैठ जाता है, उसकी पत्नी उसके जूते उतारती है, मोजा उतारती है। मैंने देखा है। क्यों? तो पति कमाने वाला है। और मैंने ये भी देखा है कि जो पति कमा कर नहीं आता है, जब वो घर में घुसता है तो भैया उसकी पत्नी उससे कैसे बात करती है, वो भी मैंने खूब खूब देखा है। यानी कि पत्नी जिसे लोग जीवन साथी कहते हैं, जन्म जन्म का साथी कहते हैं, सात जन्मों का साथी कहते हैं, वो भी आपका हैसियत देखकर आपसे बात करती है। अगर आप पैसे वाले हैं तो भाई आपका बहुत प्यार है, बहुत इज्जत है, आपके लिए चाय कॉफ़ी भोजन सब कुछ तैयार है। लेकिन अगर आप नहीं कमाते हैं तो भैया घर में घुसते ही खटपट शुरू हो जाती है। लेकिन अपवाद हमेशा से रहा है, ऐसे माता पिता जरूर रहे हैं और जिन्होंने अपने बच्चे को पैसे के नजर से नहीं देखा, बस उसका अपना बच्चा है, जैसा भी है, अमीर है, गरीब है, टेढ़ा है, अनपढ़ है, बदसूरत है, धनी है, क्या फर्क पड़ता है, मेरा बच्चा है। ऐसे माँ बाप हमेशा से धरती पर रहे हैं, आज भी है, जो बच्चे को हैसियत देखकर ही बात करते हैं, बस मेरा बेटा है, ठीक है, आज गरीब है, कल ठीक हो सकता है। समय का क्या है, गरीब को अमीर बनाना, अमीर को गरीब बनाना समय के लिए बहुत आसान काम है। ये मैं अपने बल के ऊपर बोल रहा हूँ। समय अगर साथ दे तो आदमी गरीब से अमीर हो जाए, समय साथ ना दे तो। आज ही मैं सुन रहा था बाबा बागेश्वर को, वो कहते हैं एक बड़ा सा दुर्घटना या बीमारी आपको गरीब बना सकती है। इतने पैसे खर्च हो जाएंगे किसी दुर्घटना में या किसी बड़े बीमारी में कि आपके पैसे तो खत्म हो गए ही, आप पर कर्ज भी चढ़ जाएगा। और उसी तरह से ये रूप जो है, दो मिनट लगता है, कोई आदमी सीढ़ी से उतरते समय गिर जाए, उसका चेहरा पर इतने सारे दाग हो जाएंगे जो कि कहना मुश्किल है। तो रूप हो या जवानी हो या दौलत हो, इसको बनते बिगड़ते देर नहीं लगता है समय के हाथ पड़ने के बाद। तो मैंने कहा कि माता पिता भी अपने बच्चों से हैसियत देखकर बात करते हैं। मैंने कहा कि पति पत्नी भी पैसे देखकर, हैसियत देखकर एक दूसरे से बात करते हैं। अगर पति कमाऊ निकला तो पत्नी के नज़र में आंखों का तारा हो जाएगा, और वही पति नहीं कमाने वाला हो जाए तो बात बिगड़ जाएगी। उसका उल्टा भी संभव है, पत्नी कमाने वाली हो जाए, अच्छी नौकरी करे तो शायद लोग उसकी हैसियत देखकर बात करें। हालांकि उनमें भी झगड़े और तलाक सब होते रहते हैं, वो लंबा विषय, उसमें मैं आज बात नहीं कर पाऊंगा। आज मैं यही कहना चाहता हूँ कि पत्नी भी हैसियत देखकर पति से प्रेम करती है। मुझे और भी एक जानकारी है कि अगर पति गरीब हो जाए तो उनका वैवाहिक जीवन खराब हो सकता है, चौपट हो सकता है। खैर, वो बहुत अंदरूनी बात है, मेरे कहने की बात नहीं, आप भी समझ सकते हैं कि अगर पति बहुत गरीब हो तो उसका दाम्पत्य जीवन दुखमय हो सकता है, हो ही जाता है नाइन्टी परसेंट तक। अब आती है बारी भाई बहनों की। भाई बहन भी राम जैसा भाई श्री रामचरित मानस में जरूर है, जहां भगवान श्री राम कहते हैं कि भरत राजा बने या राम राजा बने क्या फर्क पड़ता है। उतने महान व्यक्तित्व भगवान श्री राम और भरत, वैसा भाई अगर आपके जीवन में है, अगर आपके पास भी कोई लक्ष्मण जैसा भाई है, कोई भरत जैसा भाई है या कोई राम जैसा भाई है, तो मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ। वो बहुत ही आदर और प्रेम, वो लोगों की हैसियत देखकर बात नहीं करते हैं। भगवान राम का प्रेम लक्ष्मण से हैसियत देखकर नहीं था, भरत जी का प्रेम भगवान राम की हैसियत देखकर नहीं था, वो आत्मा का प्रेम था, वो बहुत बड़ी बात है वो। अदरवाइज भाई भी दूसरे भाई से औकात देखकर ही बात करता है। गरीब है तो कुछ भी बोल लिया, उल्टा सीधा जो मन किया बोल दिया, और अगर अमीर है तो बोलने से पहले सोचो और बोलो ही मत, वरना बात बिगड़ जाएगी। यानी कि भाई भी भाई से हैसियत देख कर बात करता है, औकात देख के बात करता है। और उसका दूसरी साइड से ले लीजिए, बहन भी भाई से पैसे देख के बात करती है। पैसा वाला है तो थोड़ा डिफरेंट भी है, गरीब है तो डिफरेंट भी है। अपवाद हमेशा रहेगा। कुछ भाई दुनिया में ऐसे हैं जो अपने भाई को हैसियत देख कर बात नहीं करते, और कुछ बहन दुनिया में ऐसी है जो भाई से बस प्रेम करती है तो करती है, चाहे मेरा भाई कैसा भी रहे। और बेटा बेटी के विषय में तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, जो बाप कमाते नहीं है, बच्चे भी समझते हैं कि कहाँ से ये बाप बन गया। चाहे वो बेटा हो या बेटी हो, वो भी अपने बाप से हैसियत देख के ही बात करता है। और यदि कोई बेटा या बेटी अपने बाप की आत्मा को पहचान सके तो फिर हैसियत गया भाड़ में, ये मेरा बाप है, जैसा भी है मेरा बाप है। कुल मिलाकर मैं बाहरी रिश्तों को तो छोड़ दीजिए, दोस्त और दूर के रिलेशन, उसको तो मैं वैल्यू देता भी नहीं हूँ। मैंने इन छह लोगों को ध्यान में लिया, माता पिता, भाई बहन और बेटा बेटी, पति पत्नी। इसके सिवा बाकी रिश्तों को तो मैं कोई वैल्यू देता भी नहीं हूँ। बस कहने का मतलब यही है कि लोग आपसे नहीं, आपकी हैसियत से बात करते हैं। आप किसी के घर पैदल चल के जाइए, जहाँ पैर में धूल लगे हों तो लोग कहते हैं अरे पैर कितना गंदा है आपका। और अगर आप पचपन लाख के बी एम डब्ल्यू में जाइए तो लोग आपको कहते हैं वाह, बड़े भाग्य हमारे जो आप हमारे घर पर आए। प्यारे दोस्तों, धोखे मत आना। मैं अंत में एक बार फिर से कहना चाहूँगा, लोग आपसे नहीं, आपकी हैसियत से बात करते हैं, इसलिए हैसियत बनाइए। और हैसियत बनता है सिर्फ एक तरीका से, राम नाम में डुबकी लगाने से। खूब भगवान राम का नाम लें, नाम जपें, भगवान राम का ध्यान करें, अपना ध्यान करें। और जो लोग कहते हैं कि राम का नाम लेने से पेट थोड़ी भरता है, उस विषय पर किसी और वीडियो में बात करेंगे। मुझे समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। प्रणाम।